नमस्कार। क्या उत्तर प्रदेश में एक बड़ा राजनीतिक घटनाक्रम आकार लेने जा रहा है? जी हां, कल दोपहर से ये सवाल उत्तर प्रदेश और दिल्ली दोनों जगह पर एक साथ समानांतर तैर रहा है। क्या राष्ट्रीय लोकदल और भारतीय जनता पार्टी के बीच में लोकसभा चुनाव को लेकर गठबंधन होने जा रहा है? क्या जयंत चौधरी akhilesh yadav का साथ छोड़ने वाले हैं? क्या समाजवादी पार्टी और आरएलडी के बीच में खटास आ गई है? ये बड़ा सवाल है और ये सवाल कल से कोहराम मचाए हुए हैं। और मजे की बात देखिए, सवाल इतनी तेजी से और इतनी ऊंची आवाज में गूंज रहा है, पर जयंत चौधरी मौन है। सब जगह हंगामा हो रहा है कि आरएलडी और भाजपा के बीच में डील पक्की हो गई, भारतीय जनता पार्टी चार सीटें आरएलडी के लिए छोड़ेगी, उन सीटों के नाम चर्चा में, लेकिन जयंत चौधरी मौन। क्यों? क्या यह जरूरी नहीं था कि पार्टी इस तरह के संवेदनशील विषय पर अपना रुख स्पष्ट कर देती? लेकिन उसने नहीं किया। कल केंद्र सरकार के एक बड़े मंत्री के साथ इस दल के एक प्रतिनिधि की बातचीत हुई, ऐसा बताया जा रहा है, और चीजें लगभग लगभग तय हो गई। अब उनकी घोषणा के लिए कौन सा वक्त मुफीद होगा, सिर्फ इतना तय होना बाकी है। आप एक बात जान लीजिए कि आरएलडी के जीवन काल में अब तक का सबसे लाभदायी गठबंधन भाजपा का ही रहा है। 2019 के लोकसभा चुनाव में सपा, बसपा, आरएलडी तीनों एक साथ थे, यानी कांग्रेस छोड़कर उत्तर प्रदेश का लगभग समूचा विपक्षी परिदृश्य एक नाव पर सवार था। तब भी जयंत चौधरी के पिता और चौधरी चरण सिंह के बेटे चौधरी अजीत सिंह लोकसभा का चुनाव हार गए थे।
भाजपा के उम्मीदवार से। इसका मतलब कि आरएलडी भी इस बात को अच्छी तरह जानती है कि अगर हमको चुनावी लाभ हासिल करना है, अगर हमको लोकसभा विधानसभा में अपनी संख्या, अपनी हैसियत बढ़ानी है, तो वो रास्ता समाजवादी पार्टी या कांग्रेस के साथ जाके नहीं होता, वो करके देख चुके। वो रास्ता केवल तभी हो सकता है जब भारतीय जनता पार्टी और आरएलडी के बीच में अलायंस हो जाए। और भारतीय जनता पार्टी के लिए आरएलडी इसलिए उपयोगी हो जाती है क्योंकि आरएलडी के साथ अलायंस होने के बाद फिर एक पश्चिमी उत्तर प्रदेश में लगभग लगभग वोटों का बिखराव सीमित हो जाता है, कंसोलिडेशन हो जाएगा वोटों का। और बसपा जब अलग लड़ेगी तो उस परिदृश्य में भारतीय जनता पार्टी और आरएलडी अगर अलायंस होता है, इस अलायंस के लिए पश्चिमी उत्तर प्रदेश में एक बड़ी विजय की संभावनाएं खुलती हैं। 2019 के चुनाव में भारतीय जनता पार्टी पश्चिम में आधी सीटें हार गई थी लोकसभा की। 19 में सारी जी, 14 में सारी जीती थी, 19 में आधी हार गई थी। भाजपा उस नुकसान की भरपाई करना चाहती है। 14 सीटें पश्चिम की लोकसभा की मानकर चलिए, उसमें 7 भाजपा हार गई थी 19 के चुनाव में। भाजपा चाहती है कि अगर जयंत चौधरी आ जाते हैं इधर तो वो भरपाई हो जाएगी। चौदह, 2014 के लोकसभा चुनाव जैसी स्थिति बन जाएगी भाजपा के लिए। फिर हरियाणा, राजस्थान ऐसे जिलों में जहां के कुछ इलाकों में जाट आबादी का घनत्व है, वहां भी जयंत चौधरी के भाजपा के साथ आने से एक सिंबॉलिक असर जरूर पड़ता है। बहुत ज्यादा तो मैं नहीं कहूंगा कि 10 लाख 5 लाख वोट ट्रांसफर हो जाएगा, ऐसा नहीं, लेकिन हाँ एक वातावरण बनता है, एक नैरेटिव जरूर सेट होता है। और जाट वोट जो है वो भाजपा की ओर और मजबूती से कंसोलिडेट होता है अगर ऐसा हो जाए। जयंत चौधरी इस बात को भी अच्छे से जानते हैं कि अगर इस गठबंधन में जिसमें वो अभी हैं इंडिया अलायंस समाजवादी पार्टी के साथ, उसमें उनको सात सीटें मिली लोकसभा की, akhilesh yadav ने उनको सात सीटें दी। लेकिन इस बात को अच्छी तरह जान, जानते हैं जयंत जी कि इन सात सीट से में जीतेंगे कितनी, अलायंस जीतने की स्थिति में कितना है। <clears throat> लेकिन अगर इसके विपरीत सोचिए, अगर भाजपा के साथ उनको चार सीट भी मिलती हैं तो भाजपा और आरएलडी का वोट मिलके वो चार में अधिकांश सीटें जीतने की स्थिति में आ सकते हैं। एक दूसरा, सत्ता में भागीदारी, ये प्रश्न बड़ा है। लोग सूत्र बता रहे हैं कि छोटे चौधरी पर इस बात का लगातार दबाव बढ़ रहा था कि दिल्ली और लखनऊ दोनों जगह मुद्दत से पार्टी सरकार से से बाहर है, सरकार से उसका कहीं कोई ताना बाना जुड़ नहीं रहा, ना लखनऊ में ना दिल्ली। ऐसे में पार्टी चलाना मुश्किल, कार्यकर्ता को जोड़कर रख पाना मुश्किल, कार्यकर्ता के हितों की रक्षा मुश्किल, और कोई आ जाए दीन दुखी तो उसकी सिफारिश करना मुश्किल। ये दबाव जयंत चौधरी के कंधों पर लगातार बढ़ रहा था और उनकी पार्टी के कार्यकर्ता नेता चाहते हैं कि किसी तरह से सत्ता के साथ जुड़ाव होना चाहिए, वो लखनऊ की सत्ता और दिल्ली की सत्ता दोनों के साथ, ताकि अपनी पार्टी को जीवित किया जा सके, उसको जीवंत रखा जा सके। जयंत चौधरी इस बात को जानते हैं कि आरएलडी को सत्ता में भागीदारी इंडिया गठबंधन में रहकर नहीं मिल सकती किसी सूरत में, क्योंकि अभी वो स्थिति नहीं है कि उत्तर प्रदेश में कोई कॉम्बिनेशन बनता हो, और ना वो स्थिति है कि केंद्र में लोकसभा चुनाव के लिए कोई कॉम्बिनेशन बन रहा हो। ऐसा दिवा स्वप्न भी कोई नहीं देख रहा अभी तो। तो एक स्थिति ये बनती है कि भाजपा और आरएलडी के बीच में अगर गठबंधन होता है तो उसका सीधा लाभ उत्तर प्रदेश में आरएलडी को ये मिल जाएगा कि सत्ता के साथ उसका टांका जुड़ जाएगा। बहुत संभव है योगी मंत्रिमंडल में भी आरएलडी के एक दो एक मंत्री शामिल कर लिए जाएं। ये भी महत्वपूर्ण बात है, नोट कर लीजिए। बहुत संभव है उत्तर प्रदेश मंत्रिमंडल की सरकार में भी आरएलडी के एक दो मंत्री बना दिए जाएं, ताकि पार्टी को सत्ता में सीधी भागीदारी उत्तर प्रदेश में मिल जाए, उसके कार्यकर्ताओं में नई ऊर्जा आ जाए, नया जोश आ जाए।
व्यवहारिक सच यही है कि पार्टियां और कार्यकर्ता दोनों अगर बहुत समय तक सत्ता से दूर रहें तो मुरझाने लगते हैं। आरएलडी भी वैसे ही मुरझा रही थी। उसके नेताओं में, उसके कार्यकर्ताओं में इस बात को लेकर छटपटाहट थी कि किसी भी तरह से सत्ता से जुड़ना चाहिए। इसलिए ये बात कही जा रही है कि भाजपा और आरएलडी के बीच में कुछ चर्चाएं चली, कुछ सहमतियां बनी और दोनों इस नतीजे पर पहुंच रहे हैं कि अब एक साथ आ जाना चाहिए। अब लाख टके का सवाल यह है कि इसकी घोषणा कब होगी, कैसे होगी, और होगी तो उसके बाद समाजवादी पार्टी की स्थिति क्या होगी उत्तर प्रदेश में। इधर akhilesh yadav ने कांग्रेस की न्याय यात्रा के साथ खड़े होने का फैसला किया। खड़गे जी को चिट्ठी लिखी कि खड़गे जी हम तुम्हारे साथ हैं, खड़गे जी संघर्ष करो, हम तुम्हारे साथ हैं। कहा रायबरेली और अमेठी के बीच में कहीं आके राहुल गांधी की न्याय यात्रा में शामिल हो जाएंगे। और उधर जयंत चौधरी चल दिए। अखिलेश कांग्रेस से जुड़े और जयंत चल दिए। कुल मिला के ये तस्वीर बन रही है। लेकिन मुझे लगता है आने वाले कुछ दो तीन चार दिनों में उत्तर प्रदेश में ये जो राजनीतिक धुंध है ये पूरी तरह साफ हो जाएगी और पता लग जाएगा कौन कहां खड़ा है। धन्यवाद।